नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग देखेंगे हम लोग अपने प्रोग्रामिंग स्किल को कैसे Improve कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आप लोगों को 10 टिप्स देने वाला हूं जिसको फॉलो करके आप लोग अपने प्रोग्रामिंग स्किल को Improve कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन स्किल आता है दोस्तों प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस तो आप लोगों को पता है, जिससे दोस्तों आप लोगों को जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा आप लोग कोड लिखेंगे, जितना ज़्यादा आप लोग नए नए प्रोजेक्ट पे काम करेंगे, उतना ज़्यादा आप लोगों को प्रैक्टिस होते जाएगा। इससे दोस्तों आप लोगों का प्रोग्रामिंग स्किल भी Improve होते जाएगा। नंबर दो पे आता है दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप करना। जब भी दोस्तों आप लोग कोई एक नए प्रोजेक्ट पे काम करेंगे तो वहाँ पे दोस्तों आप लोगों को एरर देखने को मिलेगा। इसमें दोस्तों आप लोगों को उसको एरर को ढूंढना है और उसको दोस्तों सॉल्व करना है। इससे दोस्तों आप लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल भी डेवलप हो जाएगा, जिससे दोस्तों अगर आप लोग इस एरर को ढूंढने में माहिर हो जाते हैं तो दोस्तों आप लोगों का जो कॉन्फिडेंट है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होते जाएगा और दोस्तों इससे आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल भी डेवलप होगा। नंबर तीन पे आता है दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना। जब भी दोस्तों आप लोग कोई प्रोग्राम बनाते हैं, जैसे आप लोग किसी लैंग्वेज का यूज कर रहे हैं या दोस्तों आप लोग कोई फ्रेमवर्क का यूज कर रहे हैं, कोई भी आप लोग यूज कर रहे हैं, तो वहाँ पे दोस्तों उसका जो ऑफिशियल ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह रहता है, वहाँ पे दोस्तों आप लोगों को वहाँ पे उसका डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन मिलता है, जिसको दोस्तों आप लोगों को पढ़ने के लिए पढ़ना आना चाहिए। इससे क्या होगा दोस्तों, जब भी कोई एक नया जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ही लॉन्च हो गया तो उसको दोस्तों आप लोगों को समझने में इसका आसानी होगा। इसलिए दोस्तों आप लोग डॉक्यूमेंटेशन पढ़ने के लिए आप लोग सीखिए और उसको किस तरीके से अपने प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं, इससे भी दोस्तों आप लोग सीख सकते हैं। नंबर चार पे आता है दोस्तों कोड रिव्यू करना। मतलब दोस्तों अगर आप लोग कोई प्रोग्राम बनाते हैं या कोई भी प्रोजेक्ट वगैरह बनाते हैं तो वो दोस्तों आप लोग प्रोजेक्ट अपने फ्रेंड को दिखाइए, किसी और को दिखाइए, जिससे दोस्तों वो आपके प्रोग्राम को समझेगा किस तरीके से हुआ, आप लोगों को सोल्यूशन बताएगा, या आपके कोई टीचर है तो वो आप लोगों को सोल्यूशन बताएगा कि यहाँ पे इस तरीके का नहीं, इस तरीके से होना चाहिए। तो दोस्तों इससे आप लोगों का भी बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। अगर मान लीजिए इसमें कोई गलती होता है तो वो दोस्तों आप लोगों को सुधार करने के लिए बताएगा। इस प्रकार से बेसिकली दोस्तों आप लोग अपने कोड को रिव्यू करने के लिए दे सकते हैं। नंबर पाँच पे आता है दोस्तों Debugging Skills Improve करना। दोस्तों डिबगिंग प्रोग्रामिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप लोग Debugging Skills को Improve करते हैं तो दोस्तों आप लोग अपने कोड में एरर को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नंबर छः पे आता है दोस्तों ऑनलाइन कम्युनिटी से जुड़ना। मतलब दोस्तों जैसे गिटहब का वेबसाइट हो गया, वहाँ से दोस्तों आप लोग ऑनलाइन जुड़ सकते हैं, क्या नया हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता चलता है, चलता रहेगा। तो ज़रूर से ज़रूर दोस्तों आप लोग गिटहब पे, इंस्टाग्राम पे, जहाँ पर भी दोस्तों प्रोग्रामिंग का ऑनलाइन का मेंबर मेंबरशिप हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, वहाँ से आप लोग जरूर जुड़ने का कोशिश करें। वहाँ पे दोस्तों आप लोगों को नए नए लोगों से कुछ ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिलेगा और भी बहुत सारी चीज़ें होते हैं जो कि दोस्तों आप लोगों को नहीं भी पता होगा तो वहाँ पे आप लोगों को सीखने को मिलेगा। इसलिए दोस्तों आप लोग नए ऑनलाइन कम्युनिटी से जरूर जुड़े।
नंबर सात पे आता है दोस्तों न्यू लर्निंग स्किल को सीखना। मतलब दोस्तों हमेशा कोशिश करें कि आप लोग नए से नई चीज़ें को सीखते रहे। जैसे कोई मान लीजिए कोई Programming लैंग्वेज आ गया तो उसको आप लोग यहाँ पे सीखे, या कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड, रिलेटेड कोई फ्रेमवर्क है या लाइब्रेरी है वो बहुत ही पॉपुलर हो रहा है तो उसको दोस्तों आप लोग सीखने की कोशिश करें। इससे क्या होगा दोस्तों आप लोग अप टू डेट रहेंगे। नंबर आठ पे आता है दोस्तों Coding Challenges में जुड़ना। मतलब दोस्तों आप लोग जब भी दोस्तों वहाँ पे Coding Challenges वगैरह होता है उसमें आप लोग दोस्तों जुड़ सकते हैं, जहाँ से दोस्तों आप लोगों को वहाँ पे जब आप लोग टेस्ट देंगे तो वहाँ पे आप लोगों को आपका जो कॉन्फि आपका जो लेवल है वहाँ पे आप लोगों को पता चलेगा हम लोग किस लेवल पे है और हम लोगों को क्या क्या Improve करना चाहिए। इसलिए दोस्तों आप लोग Coding Challenges को जरूर कीजिए। नंबर नाइन पे आता है दोस्तों कोडिंग बेस्ट प्रैक्टिस को फॉलो करना। जब भी दोस्तों हम लोग कोई कोड वगैरह लिखते हैं तो उसको अच्छी तरीके से लिखे, साफ सुथरा लिखे, जितना हो सके उतना छोटा लिखे। अगर वहाँ पे आप लोग कोड वगैरह लिख लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग फंक्शन वगैरह का यूज कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा एक ही काम को आपको बार बार करना पड़ रहा है उसमें आप लोग फंक्शन का यूज कीजिए, क्लास का यूज कीजिए। इस तरीके का आप लोग यूज करके आप लोग अपने कोड को सिंपल और साफ सुथरा बनाने की कोशिश कीजिए। नंबर दस पे आता है दोस्तों Learning Mindset को बनाना। मतलब दोस्तों हमेशा एक प्रोग्रामर के लिए हमेशा एक इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि दोस्तों आप लोग हमेशा सीखते जाइए। अगर आप लोगों ने ये मतलब आप लोगों ने ये सोच लिया कि मुझे पाइथन Programming लैंग्वेज आ गया, अब मुझे कुछ नहीं सीखना, इससे ही दोस्तों हमारा काम हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। आप लोग हमेशा नई नई चीज़ों की सीखने की कोशिश करिए, हमेशा अपने माइंड को हमेशा अपने माइंड को रखिए कि आप लोग हमेशा कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहिए। बेसिकली दोस्तों इसका मतलब यही होता है। होपफुली दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। तो दोस्तों ये थे दस तरीके जो जिससे दोस्तों आप लोग अपने Coding Skills को Improve कर सकते हैं। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर दोस्तों आप लोग इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग प्रोग्रामिंग से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं, एंड्रॉयड एप्लीकेशन डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग हमारे चैनल पर जाके इनरोल कर सकते हैं। वहाँ पर दोस्तों मैंने बहुत सारे ट्यूटोरियल बना के रखा है जिसको दोस्तों आप लोग फॉलो करके बहुत सारे नई नई चीज़ों को सीख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर कर दीजिए। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।